Hello everyone, welcome back to AKS NEET. तो आज के वीडियो में अपन बात करने वाले हैं neet2024 के जो form filling होंगे उसके लिए डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी तो उनको अभी से तैयार रख लो। अगर इसमें से कुछ नहीं है तो टाइम से पहले मैं ये वीडियो आपके लिए अपडेट कर रहा हूँ, अपलोड कर रहा हूँ, ताकि अगर इसमें से कोई डॉक्यूमेंट्स आपके पास नहीं है या फिर किसी को अपडेट करवाना है तो उसको आप अपडेट पहले से करवा के रखो, ताकि जैसे ही फॉर्म रिलीज होंगे तब आप अपना form fill कर पाओ। और form fill करना अपनी प्रायोरिटी नहीं है, इसके साथ साथ काउंसलिंग को भी ध्यान में रखना है। उसको ध्यान में रखते हुए किस किस डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी वो मैं इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ विद डिटेल के साथ में। और आप खुद भी ये form fill कर सकते हो, आपको किसी शॉप का सहारा ना लेना पड़े या फिर किसी और का सहारा ना ले-, लेना पड़े। इसके लिए भी मैं आपको ये सारी चीज़ें बताऊंगा, सारे पॉइंट्स बताऊंगा कि कितनी फ़ोटो और कितना पीडीएफ आपको बना के रखना है कौन से डॉक्यूमेंट का, जिससे कि आप घर बैठे खुद भी अपना form fill कर पाओगे। तो ये इस वीडियो में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। टाइम से पहले वीडियो में इसलिए शूट कर रहा हूँ ताकि अगर कोई डॉक्यूमेंट्स की आपके पास कमी है तो आप उसको चेंज करवा सकते हो या फिर अपडेट करवा सकते हो। तो सब्सक्राइब कर देना चैनल को, नए हो तो चैनल को लाइक कर दिया होगा, अभी तक नहीं किया है तो वीडियो को जरूर लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सबका फ़ायदा हो पाए। और लाइक और सब्सक्राइब करोगे तो मेरा कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बूस्ट होगा। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो को, उससे पहले लाइक कर देना और एक एक पॉइंट को ध्यान से पढ़ समझते रहना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करें तो पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ्स आपको जरूरत पड़ती है। आपको पता ही होगा कि बहुत ज़्यादा फोटोग्राफ्स जो पासपोर्ट साइज के हैं वो भी जैसे ही फॉर्म रिलीज होंगे तो उसमें गाइडलाइन होगी कि इस डेट के बाद की आप फोटोज जो है अपलोड कर सकते हो। वैसे तो कोई भी कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट अगर आप सेफ जोन में रहोगे, क्योंकि आपका फेस वैसा ही दिखना चाहिए जैसा कि जैसा कि आप दिखते हो। अगर कुछ चेंजेस हुए तो एग्जाम हॉल में आपके साथ प्रॉब्लम हो सकती है, इसीलिए ज-, जितनी लेटेस्ट फोटो आपकी होगी उतना ज़्यादा फायदा होगा। और फोटो भी ऐसी होनी चाहिए जिसमें आपके दोनों कान दिख रहे हों, यानी कि 80% फेस आपका विजिबल होना चाहिए का दोनों ईयर के साथ में, ठीक है। तो इसको आप जेपीजी में अगर अपने फ़ोन से आप करना चाहते हो, form fill करना चाहते हो, या फिर अपने लैपटॉप से आप घर बैठे form fill करना चाहते हो, तो उसकी जेपीजी के अंदर आप इन फोटोज़ को टेन टू टू हंड्रेड के बी का अपना सेव कर सकते हो। इसको एडिट कर लेना आप इतनी, इतनी कैपेसिटी में, ताकि आप अपना form fill करते टाइम पे आपको प्रॉब्लम नहीं हो। डायरेक्ट आपको पिक करो और वहाँ पर पेस्ट करनी होगी। तो ये हुई पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ की बात। नेक्स्ट बात करते हैं पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ भी आपको चाहिए होगा। एक फोटोग्राफ पहले ज़रूरत नहीं पड़ती थी, लेकिन अभी इसको ज़रूरी कर दिया है। तो ये भी फोर इंटू सिक्स इंचज़ के रूप में आपको देखने को मिल जाएगी। इसकी साइज भी आप जेपीजी के रूप में टेन के बी से लेके टू हंड्रेड के बी के बीच में इसको सेव कर सकते हो अपने फ़ोन के अंदर या फिर अपने लैपटॉप में। आपकी फ़ोन का नाम मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि हो सकता है बहुत से स्टूडेंट्स के पास लैपटॉप ना हो, अपना फ़ोन से भी अगर form fill करना चाहें तो वो भी आप इजीली फिल कर सकते हो।
क्योंकि टैब सबके पास होता होगा जिससे कि आप लेक्चर्स लगाते होंगे अगर आप ऑनलाइन क्लासेस लगाते हैं तो। नेक्स्ट बात करते हैं सिग्नेचर। तो सिग्नेचर आपके पास वो तो आप खुद कर ही लोगे, बट खुद करने से आपके पास इतना सिस्टम नहीं होगा अगर आप घर पे फॉर्म फिल कर रहे हो तो। तो आपको एक सिग्नेचर करके रखना होगा जेपीजी के फॉर्म में। तो ये इसकी जो साइज होनी चाहिए वो फोर के बी टू लेके थर्टी के बी के बीच में आप इसको सेव करके रख सकते हो अपने टैब के अंदर या फिर अपने लैपटॉप में। नेक्स्ट बात करते हैं लेफ्ट एंड राइट थंब। जो hand, left and right hand है उसकी फिंगर और जो थंब है उसका इंप्रेशन लेके रख सकते हो, क्योंकि जगह जगह पे आपको मानते हैं एग्जाम हॉल में भी आपको इसकी जरूरत पड़ेगी। तो ये आप थंब जो है इसका भी size ten to two hundred K B के बीच में अपना रख सकते हो, इसकी जरूरत पड़ने वाली है। तो ये तो बात हुई चार टाइप के चीज़ों की जो कि मेन मेन थी, वो मैंने आपको बताई। अभी और बात करते हैं आगे कुछ और डॉक्यूमेंट्स की। नेक्स्ट बात आती है नंबर फाइव, टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट, यानी कि टेंथ क्लास की मार्कशीट आप इसको बोल सकते हो, जो कि इसका पीडीएफ फॉर्म आपको बना के रखना होगा अपने पास, जो कि इसकी साइज होने वाली है पचास से लेके तीन सौ के बी के बीच में। तो fifty to three hundred K B के बीच में इसकी साइज हो सकती है, तो आप इसको बना के रख सकते हो अपने अकॉर्डिंग। नेक्स्ट बात आती है नंबर सिक्स, ट्वेल्थ क्लास का सर्टिफिकेट। ट्वेल्थ क्लास के सर्टिफिकेट वो भी पीडीएफ फॉर्म में और सेम साइज इसकी भी होने वाली है, क्योंकि सर्टिफिकेट है तो इसका सेम साइज फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड के बी के बीच में आप इसको रख सकते हो। नेक्स्ट बात आती है नंबर सेवन, कैटेगरी सर्टिफिकेट। तो कैटेगरी सर्टिफिकेट का भी पीडीएफ आपको चाहिए होगा। इसकी साइज भी फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड के बी के बीच में आप अपने फ़ोन में इसको सेट करके रख सकते हो। अगर ये सर्टिफिकेट जो होते हैं, जैसे कि बाकी कास्ट के लिए तो ओनली फिक्स होते हैं, एस सी एस टी के लिए तो ओबीसी का हो सकता है कि इसमें ओबीसी और जनरल कैटेगरी के अंदर हर साल ये चेंजेस होते हैं, यहाँ पर रिनोवेशन करवाना पड़ता है, तो वो मार्च के बाद में होता है, मार्च के बाद में होता है। लेकिन आपके पास तो अभी पुराने वाला है, तो पुराने वाला सर्टिफिकेट की ज़रूरत अगर आप वो पुराने वाला लगा दोगे तो जब आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करोगे तब तक तो वो इनवैलिड हो जाएगा, क्योंकि उसकी लास्ट डेट तो मार्च में ख़त्म हो चुकी होगी। तो इसके लिए आप ये कर सकते हो, जब नीट का फॉर्म आएगा तब मैं आपके लिए इसका अल्टरनेट बताऊंगा, तब आप देखना कि किस तरीके से इससे बचा भी जा सकता है। लेकिन फिलहाल आप इनको अपडेट रख सकते हो, इनकी मार्कशीट को आप चेंज, आपको फ़ोन में आप सेट करके रख सकते हो अपने लैपटॉप के अंदर। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट बात आती है P W B D certificate. तो यानी कि फिजिकल हैंडीक्राफ्ट का सर्टिफिकेट आता है ये। तो यहाँ पर पी डब्ल्यू, ये डब्ल्यू छोटा इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि जब आप डिजिटल तरीके से देखते हो तो ये डब्ल्यू छोटा ही लिखा हुआ रहता है। अब वो क्यों लिखा हुआ रहता है वो मुझे नहीं पता, बट जैसा लिखा हुआ था मैंने लिख दिया ताकि आपको प्रॉब्लम नहीं हो। सर्टिफिकेट था, उसकी पीडीएफ भी five sorry fifty to three hundred K B के बीच में आप बना के अपने पास रख सकते हो। नेक्स्ट आता है सिटीजनशिप सर्टिफिकेट। तो सिटीजनशिप सर्टिफिकेट यानी कि आपका प्रूफ होगा कहाँ के आप रहने वाले हो और कौन सा आपका मेन एड्रेस है उसके बारे में, तो इसकी पीडीएफ भी आपको रखनी होगी। 50 टू 300 के बी के बीच में आपको रखना होगा। हालांकि इसकी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती नहीं है सिटीजनशिप सर्टिफिकेट की, जब आप काउंसलिंग करवाते हो तब पड़ती है, बट एग्जाम फोर्म फिल करते टाइम पर ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। फोर्म फिल करते टाइम पे आपको एड्रेस प्रूफ की ज़रूरत पड़ती है, जो कि एड्रेस प्रूफ की बात करें तो ओ पेरेंट्स सॉरी प्रेजेंट का प्रेजेंट एड्रेस प्रूफ आपका प्लस परमानेंट एड्रेस जो भी आपका कैंडिडेट का है जहां पर आप रहते हो उसकी जरूरत पड़ती है, जो कि आपको इजीली अवेलेबल हो जाती है पीडीएफ फॉर्म के रूप में। आप इसको सेव कर सकते हो 50 टू 300 के बी के बीच में। तो यानी कि जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उसको आप 300 के बी के नीचे नीचे अगर आप सेव करके रखोगे, जितने भी सर्टिफिकेट हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा ईजी हो जाएगा। अब एड्रेस प्रूफ के लिए या तो आपके पास आधार कार्ड होगा जो कि सबके पास होता है, ये बहुत ही बेसिक सी चीज़ें हैं। आधार कार्ड किसी के पास ना हो ऐसा नहीं हो सकता, अगर आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हो तो सबके पास होता ही है। तो इसको अपडेट रखना होगा, यानी कि ओटीपी आपके पास आने चाहिए। अगर नहीं आ रहे हैं तो आप इसको अपडेट करवा लो। जो भी फ़ोन मोबाइल नंबर देने हैं आपके पास, जो आप रनिंग में करते हो उसको आप अपडेट रखो, ताकि आपके ओटीपी वगैरह आए तो आपको फ़ायदा हो पाए, यानी कि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट बात करते हैं, अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो डोमिसाइल सर्टिफिकेट होगा। डोमिसाइल सर्टिफिकेट होते हैं राशन कार्ड वगैरह, या फिर और भी कुछ होती होंगे, मुझे इसका ठीक से आइडिया नहीं है, बट उसको आप रख के पता लगा सकते हो। नेक्स्ट, अगर आपके पास ये चीज़ें नहीं है तो पासपोर्ट होगा। अगर पासपोर्ट है तो वेल एंड गुड, वो भी आपके चल सकता है, या फिर वोटर आईडी होगी। तो बहुत से स्टूडेंट हो सकते हैं जो कि 18 ईयर से ज़्यादा नहीं एज के होंगे, लेकिन जिन स्टूडेंट की एज 18 ईयर से ज़्यादा हो चुकी है तो उनका वोटर आईडी बन चुकी होगी, तो उनके लिए ये है। बाकी जिनके पास नहीं है तो घबराने की जरूरत नहीं है। बट सबसे पहले नंबर पे मैंने आधार कार्ड नोट किया हुआ है, वो सबके पास होता ही है। तो आधार कार्ड जिनके पास है तो वो बस वो ज़्यादा गलत प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इसके अलावा जैसे ही कोई लेटेस्ट अपडेट आएगी डॉक्यूमेंट्स के बारे में, कुछ चेंजेस होगा तो हम आपको जरूर अपडेट करेंगे। उसके लिए सब्सक्राइब चैनल को करके रखना होगा। तो नीट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन हम इस चैनल के ऊपर आपको अवेलेबल करवाते हैं। अभी पहले मैंने इसलिए बताया है, मैं बार-बार ये वीडियो में बोल चुका हूँ कि ताकि आपके पास अगर कुछ नहीं है इन डॉक्यूमेंट्स के अंदर से तो आप इसको अपडेट करवा लो, कोई खामियां है तो उनको दूर करवा लो, ताकि आगे चल के आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। इसलिए मैंने टाइम से पहले बता दिया है। बाकी जैसे ही फॉर्म रिलीज होंगे उसमें क्या गाइडलाइन आएगी वो भी मैं आपको शेयर कर दूंगा, तो सब्सक्राइब करके रख लो। नीट की प्रिपरेशन से लेके आपको नीट के काउंसलिंग तक आपकी इसी तरीके से हम हेल्प करते रहेंगे, पहले भी करते आए हैं, आगे भी करते रहेंगे। तो सब्सक्राइब करके रख लो। जो मेन डॉक्यूमेंट्स थे आप खुद भी इसका फोर्म फिल कर सकते हो। तो खुद फोर्म फिल करने के तरीके से मैंने आपको सारी अपडेट बता दी है। इसके अलावा भी अगर आपके पास कोई डाउट है तो आप ज़रूर कमेंट करके पूछ लेना, हम ज़रूर आपका रिप्लाई करेंगे। और बाकी अगर आप कहीं दूसरी साइबर कैफे के ऊपर या फिर ई मित्र पे आप अपना फॉर्म फिल करवाते हो तो वो तो अपने अकॉर्डिंग कर ही देंगे। बट मैंने सेफ जोन पर रखते हुए बताया है कि ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट ना हो, क्योंकि बाहर आप जाते हो तो वहाँ पर लंबी सी भीड़ लगी हुई होती है तो आपका पूरा दिन खराब हो जाता है। तो इसीलिए मैंने आपको तरीका बताया है कि घर बैठे आप फॉर्म फिल कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। तो I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो लाइक कर दिया, कर देना, नहीं किया है तो अभी भी लाइक कर देना, यहाँ तक देखा है तो ज़रूर कर दो लाइक और सब्सक्राइब भी कर दो, क्योंकि आपको पसंद तो ज़रूर आया होगा अगर इतना देखा है तो। तो मिलते हैं नए अपडेट नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।